सब्सक्राइब क्योंए स्यासी समिकर्ण हुन मजूदा सिती दे समझने चाहांगे होर केडियां होर वड़ियां खबराने जो तुसी आज दे प्रोग्राम विच दर्शका देना सांजियां करना चाहोगे हजो जी तेन चार वड़े मुदे ता है इने पर मैं सब तो पहला विक्रम वजीठिया दी गाल करना चाहूँगा सानू सारानू याद है एक दो दिन पहला विक्रम वजीठिया ते पगवंत मान दे वचाड़े एक वरी फिर सानू सक्त तिक्षी शब्दी वार दिखनू मिली सी जदो विक्रम वजीठिया ने सवाल चाकते सी पगवंत मान दे गोल्डी ब्राड़े मामले ते जड़ा ब्यान दता सी पगवंत मान दे उस मामले ते विक्रम वजीठिया ने पगवंत मान दे सवाल खड़े करते ते उना ने एक तरीके नाल किया सी कि सानू मुखमंतरी दे बियान ते प्रोसा नी हलाकि पूरे मुलक दे वेच साधियां स्क्यूरिटी जन्सियां ने खुल के गोल्डी बराड दे डिटेन करन बारे उसनु हिरासच लैन बारे या गरतारी बारे किसे तरहंदी ओफीशल स्टेटमेंट नई सी दती पर प्रगवंतमान ने जहा ब्यान जरूर दता सी होना ने कंफरम कीती सी एक तरीके नाले गल के ओ हिरासच है डेटेन करन दी गल होना ने कंफरम कीती सी हुन भिकरम जीठिये ने इनू मुद्दा बनाया सी ते हुन पगवंत मान दे सियासी दूत बनके आम आदमी पार्टी ते जड़े मुख बुलारे ने मलविंदर सिंग कांग उना ने भिकरम जीठिये नू मोडमा जवाब दता है और मेनू नू लगदा है कि हुन पंजाब च आज तक बिकरम जीठिये नाल खुल के सियासी विरोध किसे ने आम आदमी पार्टी ते दरजनी सी कराया जिस पदर ते मलविंदर सिंग कांग सिदे होगे बिकरम जीठिये दे परती आजे दे दिनाच मेनू लगदा है बिकरम जीठिया पर बिकरम जीठिये नू मलविंदर सिंग कांग होट नि लिःट records ते मोड़ सेंग आए और ते विक्रम जीठी नो पल्टवार करता मलविंदर सिंग कांग केंदे कि विक्रम जीठी नो पंजाब दे तिन क्रोड लोकाँ वन्हों चुने मुख्मंत्री पगवंत मानते परोसानी पर उस कथित गोल्डी ब्राड़ी स्टेटमेंट ते या उदे परोसाय उदे कहे ते क्योंकि कई तरह निया गलना चाल रही हैं ने एक मीडिया दे वेच वी कें दे चर्चा चाल रही है कि उन्हें पोस्ट पाती उन्हें बियान देता कि मैंनों किसे ने हिरासच नहीं लिया उन जो हिरानी आली गालता है कि पंजाब दे डी जी पी ने हाले तक गोल्डी बराड़ते कोई ट्वीट या स्टेटमेंट नहीं दती साधियां देशनियां केंदरी अजनसियां ने वी हो देते कोई बियान नहीं दता पर मलविंदर सिंग कांग होना ने कल फिर दोहरा दता उनने क्या कि बिलकुल उसनों डटेन कीता गया है और केंदर सरकार वलों सूबा सरकारतों डोजियर भी मंग्या गया है साधी पाशाच डोजियर नो कैदन देने अपराद नमा अपराद एक रकार गोल्डी ब्राड़ दा अजेहा एक वरका जिस दे वेच उस दा सारा पछोकर उस दे जर्म उस दी पारतों बार जान दे समें दी उस दी गतीवी दी इस तरह दिया गलाँ होँ दे वच धरज हों दिया ने उनदे कड़े कड़े रिष्टिदार ने कड़े कड़े मकड़े ने कड़े कड़े मकड़ें दा की स्टेटस है तमाम तरह दिया जान कारिया उसनों मंग्या गया Erica मीडिया दे विच वीच सर्चावाने पर official तोर दे उत्ते देश दी किसे भी अजंसी ने goldie brad नो हिरासच यहां detain कीते जान दी कोई official खबर हजेता कसांजी नहीं कीती हो सक्ड़े सुरख्या दे पक्षों ये लाजमी भी होवे हो सक्ड़े goldie brad सचमुच detain कर लिया गया होवे पर अरे सारे क्यास है ये भी हो सक्ड़े कि यो हिरासच ना होवे FBI दी निगरानीच होना हो सक्ड़े निगरानीच होवे electronic निगरानीच होवे पर जेड़ी गल पंजाब चो हो रही है मलविंदर सिंग कांग ने सिद्दे तो और ते बिकरम सिंग मजीठे नो किया कि तो अड़ा ते तो अड़ी सरकार दा जिड़ा पचोकर है वो कितना किते गैंग्स्टर वाद नाल जुड़ा होया है क्योंकि बहुत सारे अजेहे शक्की लोकां दियां तस्वीरां पुराने समेच लीडरां दे नाल चर्चा चाहियानी सो मिलविंदर सिंग कांग ने एक वड़ा जाम लाता के बिकरम जीठे दी सरकार ता खुद शक्की रही है जदो हो मंत्री सी ओदों अकाली दल दी सरकार ता खुद शक्की रही है और चिटे दा रवाज पंजाब च अकालिया दी सरकार वे ले शुरू होया है इस तरीके दे उनने जाम लाएने और बिकरम जीठिये नो भी उनने सिद्धत औरते किया जदो पत्रकारा ने सवाल पुछा कि अर्विंद केजरी वाल नेता सौरी फिल किती सी बिकरम जीठिये तों ड्राग डाले मामले ज़ ता मलविंदर कांग के दे कि ओ मामला पहला सरकारवलों उनने सिद्धा इल्जाम नी लाया पर उनने इशारा देता कि यसी सरकारवलों हर चीज़ते नजर बनाके बैठे हैं पाव इड़िच कोई दोराएं नहीं है कि पंजाब च मजूदा समेच विजलेंस बियरो जिमें चुप चुप चुपीते लीडरानू सद ल सियासी दुश्मनी जो समझे जा सकते ने सियासी दुश्मनी ता ही है ना जो महौल बने होया है पंजाब दे विच बिकरम जीठी दा और आम आदमी पार्टी दे विचाले तक्रार दा सो और दे दिनाज एद उपर वेखांगे की बनदा है पर एक गल साफ है कल मलविंदर संग कांग होना ने प्रेस काउनफरंस कीती सी और पलट वार कीता सी बिकरम संग मजीठी ते आज अमीद है आज यहां कल अमीद है के बिकरम संग मजीठी दिधिया भी आम आदमी पार् दे, हलका इंचार्ज ने, हुन अंदे समेच एवी विखनाली गल होएगी कि दलजीज सिंग चीमा दा रुख की रहना है, क्योंकि बहुत समभावना है कि मिलविंदर सिंग कंग, श्री इननदपुर साब लोक सबा हलके तो चोन लर सक देने, उमीदवार बन सक देने, आम आएक नहीं बने हार गए, पर हो सकता है कि इस वार ओ खुद मुकाबले दे विच उत्तरजान लोकसबादी सीट लई, किसे भी तरह दियां जिड़ियां समभावना वाने होना तो इनकार नहीं किता जा सकता, हलाकि पिछली वारी प्रफेसर पेम सिंग चंदू माजरा उत् कैप्टन अमरिंदर सिंग दा कोई डिका नहीं है, हाँ, बीबी परनीत को और इस वार मेदांच हो सकते ने, बीजे पी वेलों, क्योंकि हले तक ता हो कांगरस ही ने, पर कैप्टन अमरिंदर दा लग पग काफी टबर उना दी ती ही, बीजे पीच चले गी, कैप्टन अमर अबना बहुत जाद है, सियासत है, अगर हुने ही, बीबी परनीत को और लोक सबादी सीट तो असीफा दंदे ने, ते छे महीने दे वेच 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 जिमनी चोन हो जानी है, तो इस करके हले बीजे पी दी स्थितियों नहीं है, के बीजे पी पंजाब, गुर्दास पुर यां मजूदा समयरे वेच उना को ले खुशार पुर्दी सीट है, उस तो लावा किते लोक सबादी चोन जेता सके, इस समबावना हले नहीं है, उन्जेता गुर्दास पुर्दी भी नहीं है, क्योंकि सनी दियोल ने गुर्दास पुर्दे नार जिस तरीके दा रवया तो फिल्मी गल्ना ते परोसानी बाडा कीता जाना इस करके ओता केंदे सी तर मिंदर केंदा सी वी सनी दियोल तक कार लाके रहूगा थे कोठी लैलू अइथी रहूगा किते नहीं जाना कोज के देन सनी दियोल सरते कैप पाके रखी सी होना ने सनी दियोल होना ने टोपी शब्र चंगा नहीं लगदा सो पर उस तो बाद सनी दियोल तर मिंदर्दी तरह पंजाबी पहरावेच वी नजर आई सी पर वापस चले गए सी जित के वापस चले गए सी पारलिमेंट चांदे जांदे ने सो बीजेपी दी गल होरी सी बीजेपी गुर्दास पुर्च भी कमजोर है अमर सर्च बीजेपी हारी होई है और सिर्फ हुशार पुर जड़े सोमनात ने हुशार पुर दी सीड़तों लोकसबातों ओ मुकाबला कर सकते ने सो जहीं सितियां जबी परनीत को और हजे अस्तीफा नहीं दे सकते कांगरस छड़के ल हो सकते है जवें जवें लोकसबानियां चोड़ा नेड़े यान बीवी परनीत को और वी पाजपादे रंगे चरंगे जान इदी सम्भावना बहुत जाद है पर जड़ी गल होरी सी मलविंदर कांग और बिकरम सिंग मजीठी है दी इना दी जड़ी सियासी दुश्मनी है ओ और समय दे वेच होर वड़ी हुंदी नजर आएगी क्योंकि कितना किते मलविंदर सिंग कांग ने बिकरम जीठी है ते उससे तरह दे लजाम लाए वड़े जिस तरह दे लजाम किसे समय आम आदमी पार्टी दे बहुत सारे लीडर बोड़ लाके लाया करते सी तो उना ने दो एनराईया दा नाम भी लिया जिना वारे क्या गया कि उना नू पुष्ट पनाई कर दे रहे बिकरम जीठी है तो इस तरीके दे गबीर जाम एक वरी फिर बिकरम जीठी है ते मलविंदर सिंग कांग ने अपनी प्रस कांफरेंस दे वे चलाए ने क्योंकि ओ केंदे के बिकरम जीठी है नू पगवंत मान ते पर उसा नहीं पगवंत मान दी स्टेटमेंट ते पर उसा नहीं बलकि बिकरम जीठी है गोल्डी बराड दी गालते पर उसा कर रहे है तो इस तरीके नाल गल्ला नू जोड़न दी कोशिश हो रही है तो सियासी कटना करा की कैन गे आज जियां कल एदे तेवी नजर बनी रहेगी बाकी हर तेर कोई भी तेर अपना पाख रखना चावे ते उना दे सारे पकानू असी स्वागत करके जरूर उदर कई तरह दे टकरा दे दौर चो सियासी टकरा दे दौर चो पंजाब लंग रहा है कमल जी सिंग दे पुत्तर ने उना ने राजा वडिंग ते सियासी हमले कर रखे ने उना ने वड़े वड़े इल्जाम सिदू मुसे वाले दा ना लेके राजा वडिंग ते लाए सी साफ तोर ते टेली विजनारियां इंटर्वियों चे कमल जी सिंग बराड बोल रहे ने के राजा वर्णिंग ने इस सारे Sadly मेन कारे न और राजा वर्णिंग ने किया है, के इस मामलें ते सिद्कूमुसेPark Boyi दे पिता से जिवाब दे सकते हैं सो राजा वर्णिंग ने एक तरीके नाल एक हैदता ता के कमल जी संगबार क्योंकि उन्हें पार्टी जो arrived at it's a क्यों नराज है और राजा वडिंग ने बड़ी सफाई देनार कमल जी सिंग बराड दे इल्जामा दा सियासी खात्मा करन दी कोशिश कीती है राजा वडिंग कें दे सियासत इल्जाम चल दे ही रहने ने पतर का रोना तो बहुत सारे सवाल कल पोछ रहे सी ते राजा वडिंग ने हासे हासे वेची पोछ लिया कि तो आड़े टेलिविजन चैनल नो जे कोई कह दे कि तुसी आइने पैसे लेके खबर चलाने हो ते फिर फिर की है सो गाल भी ठीक है कई वरी जड़े इल्जाम ने इल्जामा दे विच सजाई किनी है तत किने ने ए बड़े माईने रख देने सो कमल जी तो बराड अगर कोई सबूत कड़ के लिए उन ते फिर गाल जड़ी या होर दिल्चस्प हो सक दी है पर जड़ी सियासत है वो बिना सबूतना तो चल दी है या मैं आदमी पार्टी है पामे कांग्रस है पामे बीजे पी है जड़े सियासी लीडर ने उ्ह बिना सबूतना दे वी इल्जाम लों देने पर इस किस माम ले जड़े और अगये वादे ने फिर इना माम लें दी हकीकत न पता लगदा है कि इना दे विच्चों की निकले पर एक गल साफ है एक गल तो मुनकर नहीं होया सकता होया जा सकता कि विजलेंस ब्यूरो एक तो बाद एक कांगरस दे लीडरा नू बुला रही है गिरफतार कर रही है केस दर्ज कीते जारे ने एवी गल किसे तो लुकी नहीं है कि कांगरस दे कई लीडर फरार ने हुन एथो तक भी मीडिया देवेच रिपोर्टां छपन लागियां के कांगरस देता कई साब का MLA वी विजेशां चले गए ने जिन कईयां चो कईयां नू डार है वी किते विजिलन्स बियरो उना नू ना सादलाई वैसे बड़ी हिरानी अली गल है कि पंजाब कई जहे लीडर ने जिड़े आजकल नजर नहीं होंदे जिड़े पहला अकसर वड़े वड़े बियान दंदे नजर आउंदे सी अजे हाग क्यों है एदे ते वी होंदे दिना दे वेच जेड़ी स्थितिया साफ होएगी पर पार्थ पूशन आशू दे एक करीब भी अफसर सी रकेश कुमार सिंगला जेड़े कथित टेंडर अलार्टमेंट को टालाया नाज मंडियां दा ओदे ए मुख मुल्जम भी बनाए गए ने साब का डिप्टी डिरेक्टर ने फूड अते सिवल सप्लाई मैक में दे सो पार्थ पूशन आशू दे हुन दे रकेश कुमार सिंगला जेड़ा डिप्टी डिरेक्टर है मुखतल कीता जा चुकिया है केंदे विदेश चले गए ने विदेश पाज गए ने सो अगर वो विदेश पाज गए ने ते पार्थ पूशन आशू होना नू आपने समय ही होना दी जाच करा लानी चाहिए दी सी नहीं ता आज पार्थ पूशन आशू दियां देखताना वदियां हो दियां पर होन केंदे रिकेश कुमार सिंगला नू चीफ जुडीशल मैजिस्टेट लो दियाना दी अदालत है सुमित मकड शिरी सुमित मकड दी अदालत वलो उना नू पगोडा करार देता गिया सो पियो प्रोकलेमड ओफेंडर उना नू बना दता गिया है सो होन विजलेंस ब्यूरो उना दी जिडियां प्रॉपर्टियां ने लो दे आने विचलियां या पंजाब विचलियां उना दी पमैश कर रहे है और निजमा मताबक उना दी जिडियां प्रॉपर्टियां ने नो अटेच कीता जा सकता है पाव उस सरकारी खजाने च शामल कीती है जा सकती है ने सो एवी गल आँदे समेच हो सकती है सो कई जड़े कांगरसी लीडरां दे नाल इस अफसर दावी चंगे सबंद दसे जांदे ने सिर्फ रकेज सिंगला ही नहीं कई होर वी जहे पंजाब दे अफसर ने जड़े वकवक मामलें दे विच नामजद ने या ओँ जाँच दे केरे चा सकदे सी उना दे विचों भी कई के दे विदेश चले गए ने इस से करके पंजाब सरकार ने ओस सारे अधिकारिया दे सुची बनाई आए जिन्ना ने परमेनेंट रैजिडेंसी लई होई है कनेड़ा दी जिन्ना ने पिर लई होई है कनेड़ा दी जहार मुलका नी सो बहुत सारे अफसर मलाजम और विदेशाच चले गए ने सो ए अजीबो गरीब स्थिती देवेच मामले कई उल्ज गए ने पंजाब देवेचे हर्जो जी खीर्च में गल करना चाहूंगा गुजरात दियां हिमाचल दियां ते दिली मिनसिपल कारपोरिशन दियां वोटां दे नतीज़ां दे चोन सरवेखन कई तरह दे आउन लागे चोना तो बाद दे एगजिट पोल होंदेने ओ कई आउन लागे ते मिलिया जुलिया और जान है जिड़ा कांगरस ते आम आदमी पार्टी नो इनाच दखाया जा रहे है मुल रूप दे विच कितना किते जिड़े चोन सरवेखन चोना तो बाद दे एगजिट पोल ने चोना तो बाद आले क्योंकि चोना खतम होगिया उनाच बीजेपी नो अगे वखाया जा रहे है पर में वे लगदा है कि आठ दिसंबर तक दा इंतजार करना बहुत जादा जरूरी है आठ दिसंबर नो सुवेरे वोटां दी गिनती शुरू होनी है ते तिन चार कंटियां दे विच विच ही असल तस्वीर मुलक चो शुरू हो जानी है हलाकि वी सो चौवी तो पहला देश दे कई सूबियां दे विच वोटां पैनियाने पांच च्छे सूबियां दे विच वोटां पैनियाने राजस्तान दे विच वी वोटां पैनियाने राजस्तान दे विच वी स्थिटियो ही है बीजे पी वी कितना कितनी अंदरूनी कलेश दी शकार है ते कॉंगरस वी कॉंगरस चिता अशोक गहलोत ते सचिन पाइलट साफ तोर ते नजर आँदेने जिमें कैपटन मरिंदर ते नवजो सिंग सिदू दे वचाले सियासी रोडा सी उसे तरह अशोक गहलोत ते सचिन पाइलट दे वचाले वी सियासी रोडा पूरा पख्या हुया है ते कॉंगरस ने कॉंगरस दी हाई कमांड ने पंजाब चिता अपनी सिटी खराब कर ली सी कैपटन ते नवजो सिंग सिदू दे मामले नो सही तांग नाल हल नहीं कर सकी पर राजस्थांच वी सिटी उससे तरह खराब होई नजर आ रही है राजस्थांच वी कांगरस अशोग गहलो ते सचिन पाइलट दे वचाले जड़े मात पे इदने उननों खतम नहीं कर सकी सो एह हुन वक्त दसूगा पंजाब चोंटा कैपटन बीजेपी चले गए समझाता कर ले आसी कांगरस चाड़ के हुन राजस्थांच कौन बीजेपी नल जानदा है यहां समझाता करदा है एदे ते नजरा टिकियां रहनगियां वक्त थोड़ा रह गया वक्त ग्यारा महीं नहीं नहीं तो नहीं चोंटा नों पर मैं आठ जसंबर दियां वोटां दे नतीजियां वालनों मुड़दा हर्जोजी डिड़े आठ जसंबर दे नतीजे ने ए देश दी सियासत लई बहुत एमियत राकते ने वी सो चौवीद यां चोना तो पहला अरविंद केजरी वाल दी की रानीती होएगी निरिंदर मोदी नों मुख टाकरा अरविंद केजरी वाल देन गे वी सो चौवीच यां कांग्रस इना चोना ने फैसला कर देना है गुजराच अरविंद केजरी वाल ने बहुत जोर लाया पूरी आम आदमी पार्टी दी पारदी इकाई ही मैं काऊंगा कि गुजराच दे वेच डटी होई सी गुजराच करके आम आदमी पार्टी ने हिमाचल प्रदेश नो भी कल्ये छाड़ता सी हिमाचल प्रदेश चे ज़्यादा जोर नहीं लाया पर गुजराच आम आदमी पार्टी दे दो मुख मंत्री अरविंद केजरीयल ते पगवंतमान ने पूरा जोर लाता इदे नाल बहुत वड़ी गेंडती चे मंत्री ओदेदार पार्टी संगठंदे वरकर उत्थे पहुंचे पहुंचे रहे गुजराच देवेट और पंजाब चता में कई टेलिविजन चैनल दिखा रहे सी के इन्दे जड़ा सेक्ट्रियेट है मंत्राल है हिंदी चे सचिवालिया के इवेड़ी खाली प्यासी मंत्री पता नी अफ्सरानू किथे चले गए सी के इन्दे बहुत सारे मंत्री वदायक गुजरात डेरा लाके उनने रख्या ते गुजराच उन्हानू जिम्यदारियां दतियां सी और उनननो टार्गेट वी दते गए के इन्दे आनलाने तोरते वी जे तुसी चंगी प्रफॉर्मेंस दती अपने हलके च तब मंत्री मंडल विस्थार दे विच तो अनू था मिल चागी है सो होन ये वी समभावन है कि गुजरात दे नतीजियां तो 10-15 दिना दे विच विच अगरता गुजरात दे नतीजियां आम आदमी पार्टी दे माफ़क आए गुजरात दे दिली दे हिमाच चल दे अगर ता हम आदमी पार्टी दे माफ़क आई फेर ता पंजाब च मंत्री मंडल दा जड़ा फेर बदल है उँ बड़े जोर शोर दे नाल सानू हुनदा नजर आएगा अगर अगर माफ़क नाई ते फेर मंत्री मंडल हजे तालया वी जा सकदा है मंदल्डा विस्थार, मंद्री मंदल्च कुछमंतری आओ दे हजे खाली ने और कजमंतری आदे मेक में बदले जासक़े ने और पजाब कुछमंतरिया नूव वक्षवी कीता जा सक़े और अमें इक दो नूही कीता जावे इस तरीके डियां स्यासी चर्चामा आम आदमी पार्टी दे अंधरूनी हलकियां चछ चल दियाने हुन गलही है कि नरिन्दर मोदी होना ने पूरा जोर लाया Church नरिन्दर मोदी होना ने immediately आमदा बाच उना ने वोट पाई गुजराट दियां सीतां दिली दियां सीतां तेहमाचल दियां सीतां इना सारे आदे विच आम आदमी पार्टी किस हद तक काम्याब हुन्दी है की आम आदमी पार्टी कांगरस नू पचाड के दो नमबर ते आउंदी है गुजराच ते हमाचल ते बहुत एमियत रखोगा अगर आम आदमी पार्टी कांगरस नू पचाड के फिर वी आम आदमी पार्टी कांगरस नू पचाड के फिर वी आम आदमी पार्टी कांगरस नू पचाड के फिर वी आम आदमी पार्टी कांगरस नू पचाड के फिर वी आम आदमी पार्टी कांगरस नू पचाड के फिर पार्टी सानू वी सो चौवी लई सियासी टक्रा करदे नजरौन गे हो सक्ड़ाई कांग्रस ते होर जिडियां पार्टियां ने उना दापस गठ जोड़ भी होगे अगर अर्विंद केजरी वाल दूसरे नंबर ते भी आगे तामी बहुत संभावना है कि अर्विंद केजर लीडरां देनाल मिलके आपने मोर्चे नूँ वड़ा करन दी कोशिश करनगे आम आदमी पार्टी आले तांकि ओ सिद्धा मकाबला निरंदर मोदी नाल करने सो कुल मलाके इना चोना दे नतीजे वी सो चौवी दी स्यासी फाइट ते देश दा पविखताय करने जी डेला गिता दे जी बहुतबो ता नवाद तो आड़ा के तुसी बड़े वेर्वेदे नाल एना स्यारे स्यासी समिकरना नू दर्षक देनाल सांजा गीता है दर्षक दा भी तानवात कर देयां जो हमेशा भी प्रोग्राम देनाल जुड़ुडए ने कीमती सुजा, कीमती विचार भी साधे नलक्सर संजे कर देने ते जनारी उन मैनू यानि के हर जोत कौन वी दियो जो इजाज़त तनवाद बहुत बहुत तनवाद